Hi friends, welcome back to my channel food book by farida. आज हम बनाएंगे टेस्टी russian kabab जो कि मुंह में घुल जाने वाला और बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होता है। प्लस हम इसे जो है बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे आज। तो चलिए टाइम ना ज़ाया करते हुए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे देखिए, सबसे पहले मैंने लिया है एक बड़े साइज़ का आलू जिसे काट लिया है, एक गाजर, एक शिमला मिर्च और एक, अ, पाँच से छः बीन्स। और यहाँ पे मैंने पाव किलो जो लिया है चिकन, बोनलेस चिकन है। तो सबसे पहले हम कुकर में डालेंगे चिकन और इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा एक छोटा चम्मच के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट और थोड़ा सा आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर और एक चम्मच डालेंगे हम इसमें नमक। साथ में भी डालेंगे पानी। तो पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, देख सकते हैं आप मैंने बहुत थोड़ा सा डाला है। तो बस इतना पानी डालिएगा आप कि हम दो से तीन इसमें जो है सीटी ले ले और ये सूख जाए पूरा पानी, ठीक है। उसके बाद में हम इसमें इधर पे बीन्स डालेंगे। तो बीन्स को मैंने देखिए बड़ा बड़ा काटा है। शिमला मिर्च डालेंगे, शिमला मिर्च भी मैंने बड़ी बड़ी काटी है और गाजर लिया है उसे भी डाला है। तो सारी चीज़ें मैंने जो है रफली चॉप करके ही डाला है, क्योंकि ये जो है अभी हम जो सीटी लेंगे तो उसमें जो है इजीली ये सारी वेजिटेबल्स गल जाएगी, ठीक है। तो सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर देंगे और यहाँ पे ढक्कन लगा के इसे रखेंगे हम गैस के ऊपर। तो यहाँ पे देखिए गैस पे रख दिया है मैंने। अब इसमें हम तीन सीटी ले लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए तीन सीटी ले लिया मैंने। इसे खोलते हैं और यहाँ पे देखिए हमारे वेजिटेबल्स और चिकन सारे जो है अच्छे से गल गए हैं। तो चिकन के पीसेस हम निकाल लेंगे, निकाल के इसे अलग कर लेंगे और वेजिटेबल्स को अलग कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए चिकन के पीसेस निकाल लिया मैंने और वेजिटेबल्स जो है हमारे हैं तो इसे भी हम एक प्लेट में निकाल लेंगे वेजिटेबल्स को भी। अब जो चिकन है ना उसे हम श्रेड कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने इस चिकन को श्रेड कर लिया और जो वेजिटेबल्स है उसे हम इस तरीके से फोक की हेल्प से दबाते हुए मैश कर लेंगे। तो देखिए सब्जियां जो है अच्छे तरीके से मैश हो रही हैं फोक की हेल्प से ही। तो बस तीन सीटी हमने जो लिया है ना, इससे बहुत अच्छे तरीके से जो है हमारी सब्जियां गल जाती है, प्लस चिकन भी गल गया है और एक अच्छा सा फ्लेवर आता है फ्रेंड्स। चिकन जो है मैंने ऐसे ही बॉईल करके खा के ट्राई किया, बहुत ही टेस्टी लग रहा था। तो बस सारी चीज़ें हम इसे मिक्स कर लेंगे। और अब हम क्या करेंगे ना, एक कढ़ाई रखेंगे गैस पे और यहाँ पे मैं दो बड़े, दो टेबल स्पून के करीब मैंने डाला है मस्का, मक्खन। तो अगर आपके पास मक्खन नहीं है तो आप तेल में भी बना सकते हैं, लेकिन अगर मक्खन डालेंगे तो इससे फ्लेवर जो है बहुत ज़्यादा इन्हेंस होके आएगा। तो यहाँ पे तीन से चार मैंने हरी मिर्चें इसे बारीक चॉप कर लिया है, इसे डालूँगी और एक छोटा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट मैं अभी इस वक्त डालूँगी। ठीक है, तो बॉईल करने के टाइम पे ही आप पूरा अदरक लहसुन मत डालिए, थोड़ा डालिए, आधा डालिए और आधा इस टाइम यूज़ कीजिए। ठीक है, अब अदरक लहसुन को हमें अच्छे से भूनना है। जब इसकी स्मेल निकल जाए तब हम इसमें डालेंगे श्रेड किया हुआ चिकन और अब हम डालेंगे इसमें सारी सब्जियां हमारी मैश की हुई। तो बस इसे डाल देंगे और डाल के जो है हमें इसे अच्छे तरीके से भूनना है। जब तक कि इसमें एक अच्छा सा, अच्छी सी खुशबू नहीं आ जाती ना, तब तक ये फ्रेंड्स इसे आपको भुनना है। तो अब हम इसमें एक और एक चीज़ यहाँ पे ऐड करेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने लिया है एक मैगी मसाला का पैकेट, पाँच रुपये वाला आता है, बस वही डालना है। इससे जो है ना फ्रेंड्स ये कबाब का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, एक बार आप डाल के ट्राई कीजिएगा। तो बस हमें डाल दिया। अब हम थोड़ा सा डालेंगे इसमें गरम मसाला पाउडर। तो आधा चम्मच यहाँ पे मैं गरम मसाला पाउडर डाल रही हूँ। डाल के मसाले को और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हुए हमें जो है इसे भुनना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अभी मैं आपको दिखाती हूँ किस तरीके से आपको भूनना है। यहाँ पे देखिए धुआं जो है बहुत अच्छी तरीके से ऊपर आना चाहिए और एक बहुत अच्छी खुशबू आती है फ्रेंड्स ये आ, इसे भूनने के टाइम पे। तो बस जब अच्छे से भून के हो जाए हमारे, अच्छे से खुशबू आने लगे, तब हम इसमें डालेंगे थोड़े से धनिए के पत्ते। यहाँ पे आप देख सकते हैं कढ़ाई में भी लग गया है, नीचे आलू है ना इस वजह से, और ऊपर देख सकते हैं आप धुआं किस तरीके से आ रहा है। तो बस थोड़ा सा ऐसे भून के हमें निकालना नहीं है, अच्छे से आप भुनिएगा इसे तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो बस सारी चीज़ें हमने अच्छे से मिक्स कर ली और इसे एक प्लेट में निकाल के ठंडा कर लेंगे। जब ये ठंडा हो जाए तब हम इसे साइड में रखेंगे। और यहाँ पे देखिए मैंने लिया है एक अंडा, इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा नमक और इसे हम फेंट लेंगे। तो यहाँ पे देखिए अंडा जो है फेंट लिया हमने, इसे साइड में रखते हैं। और यहाँ पे जो चिकन और सब्जियों का मिक्सचर है इसे हम थोड़ा-थोड़ा हाथों पे लेंगे और इस तरीके से दबाते हुए शेप दे देंगे, अंडे का शेप दे देंगे, ओवल शेप। तो देखिए इस तरीके से दिया, सारे ही हम इस तरीके से बना के तैयार कर लेंगे।
हाथ में लेना है, गोल करना है और ऐसे तीन से चार उंगलियों की हेल्प से इसे दबा देना है। उसके बाद में इसे हमें शेप दे देना है। तो बस देखिए बनके तैयार हो गया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने सारे ही बना के तैयार कर लिए हैं। तो इसे साइड में रखते हैं। अब यहाँ पे हमें लेना है अंडा और सेवई। तो पहले इसे अंडे में डिप करना है, उसके बाद में हम इसे इसमें लगाएंगे सेवइयाँ। तो मेरे पास बहुत बारीक सेवई थी फ्रेंड्स, तो मैं उसी का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपके पास थोड़ा मोटा सेवई है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो बस इसे अच्छे से हमें कोट कर लेना है इसके ऊपर और इसे अब हम साइड रखेंगे। सारे ही मैंने कोट कर लिए हैं और यहाँ पे गैस पे रखा है कढ़ाई। जब तेल गर्म हो जाए इस तरीके से हाथ लगा के चेक कर सकते हैं, थोड़ा सा धुआं ऊपर आए या गर्म जैसा लगे, यानी कि हमारा ऑयल जो है गर्म हो गया है। तो बस एक एक करके इसमें डालेंगे हम और इसे जो है हम अच्छे से जो है सुनहरा होने तक के पका लेंगे। गैस की आंच को मीडियम रखिएगा, ना ही स्लो ना ही हाई। मीडियम आंच पे जो है हम इसे अच्छा सा कलर आने तक के इसे हम पका लेंगे। तो यहाँ पे देख सकती हैं आप, बहुत अच्छा सा बेहतरीन सा कलर आ गया है इस पर। तो चलिए इसे अब हम निकाल लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो है हम सारे ही कबाब निकाल लेंगे फ्राई करके। सेवइयाँ जो है बहुत बारीक बारीक है, इस वजह से इस तरीके से दिख रहा है। कोई बात नहीं, अगर आपके पास सेवई नहीं है तो उसके लिए भी मैं आपको बताऊंगी किस तरीके से बनाना है। तो अगर आपके पास सेवई नहीं है ना फ्रेंड्स, तो आप जो है ना सिर्फ अंडे में इसको डिप करके उसे भी फ्राई कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो साइड में तीन से चार जो है बिना सेवई के है, तो इसे जो है मैंने सिर्फ अंडे में फ्राई किया था। तो चलिए अब बारी है आपको तोड़ के दिखाने की। तो यहाँ पे देखिए तोड़ा मैंने, कितना बेहतरीन और कितना झटपट जो है हमारा बन के तैयार हुआ है। अलग से सब्जियाँ पकाना कुछ भी नहीं, बस कुकर में हमने चिकन और सब्जियाँ सारे ही चीज़ डाल के अच्छे से हमने इसे पका लिया है। यहाँ पे देख सकते हैं अंडे का इस तरीके से बना है और सेव का इस तरीके से। तो फ्रेंड्स आपको रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा।